आज की वीडियो में हम देखेंगे Three-dimensional array. अभी तक हमने वन Dimensional array देखा, उसका प्रोग्राम, इनिशियलाइजेशन, सारी चीज़ें हमने देखी। टू Dimensional array में भी हमने इनिशियलाइजेशन, उसका program, matrix multiplication, matrix addition, ये सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं। आज हम देखेंगे Three-dimensional array और उसका इंट्रोडक्शन ओनली हम देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम उसका प्रोग्राम बनाएंगे, ठीक है। अब देखो, हमने सबसे पहले स्टार्टिंग की थी वन Dimensional array से। वन Dimensional array का एग्जाम्पल हमने क्या देखा था कि सपोज हमें क्या करने हैं, फाइव स्टूडेंट्स या टेन स्टूडेंट्स या कितने भी स्टूडेंट्स के हमें क्या करने हैं, सपोज रोल नंबर या मार्क्स स्टोर करने हैं। हम किसी एक चीज को लेते हैं, सपोज हमें क्या करना है, फाइव स्टूडेंट्स के रोल नंबर को स्टोर करना है, one zero one, one zero two, one zero three, one zero four and one zero five. तो ऐसे केसेस में अलग अलग वेरिएबल्स लेने की बजाय हम क्या किया, हमने उनको अरे में स्टोर किया, ठीक है। इसके बाद में हमने क्या देखा कि सपोज हमें क्या करना है, रोल नंबर के साथ ही मार्क्स को भी स्टोर करना है। क्या करना है, मार्क्स को भी स्टोर करना है। तो हम कैसे स्टोर करेंगे, सपोज इनके मार्क्स है seventy five, then eighty two, then eighty three, then seventy six, then eighty four, ये क्या है, इनके मार्क्स हैं, ठीक है। मार्क्स परसेंटेज जो भी आपको लेना है वो ले लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमने क्या नोटिस किया है कि ये क्या है, हमारी रोस है, ठीक है। ये क्या है, हमारी रोस। तो one two three four five क्या हो गई, हमारी रोस हो गई, और दो क्या हो गए इसमें हमारे कॉलम्स हो गए, ठीक है। तो ये जीरोथ रो, ये फर्स्ट रो, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो और ये फोर्थ रो, ये जीरोथ कॉलम और ये फर्स्ट कॉलम। तो ये क्या था, हमारा टू Dimensional array था। इसको इनिशियलाइज कैसे किया जाता है, इसका प्रोग्राम कैसे बनता है, ये सारी चीजें हमने देख ली थी, ठीक है। अब देखो बात ये आती है कि अब 3d array क्या होता है, ठीक है। तो मान लिया कि ऐसी ही कुछ डिटेल्स हैं, हमें सेपरेट पेजेस में क्या करनी है, स्टोर करनी है, ठीक है। हमने फाइव स्टूडेंट्स की डिटेल यहाँ पे स्टोर कर दी। अब मैं क्या चाहती हूँ कि फाइव और स्टूडेंट्स की डिटेल में किसी और पेज में स्टोर करूँ, फिर फाइव और स्टूडेंट्स की डिटेल में किसी और पेज में स्टोर करूँ। और जरूरी नहीं कि यहाँ पे मैंने फाइव लिया तो मुझे दूसरे वाला जो पेज है उसमें एग्जैक्टली फाइव ही लेने हैं, ठीक है। ये चीज़ें हम जब प्रोग्राम बनाएंगे तो देख लेंगे, ठीक है। तो अब मैं क्या चाहती हूँ कि कुछ और स्टूडेंट्स की जो डिटेल्स हैं, अब यहाँ पे मैंने स्टूडेंट का एग्जांपल लिया है, आप एम्प्लॉय से रिलेटेड देख सकते हो कि आईडी एंड सैलरी आप स्टोर कर रहे हो, ठीक है। तो आप क्या चाहते हो कि इस पर्टिकुलर एम्प्लॉय की जो एक टाइप के, मतलब किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की जो डिटेल्स हैं, डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स आप एक पेज में स्टोर करना चाहते हो, दूसरे डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय की डिटेल्स आप दूसरे पेज में स्टोर करना चाहते हो ताकि आपको जो कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो आप अगर कुछ ऐसा चाहते हो तो आपके पास दो वेज हैं, या तो यहाँ पे आप एक और कॉलम ले लो जिसमें आप डिपार्टमेंट नेम दो, लेकिन सभी में आपको फिर डिपार्टमेंट नेम देना पड़ेगा। इससे बेटर है अगर आपको समझ में आ रहा है कि हम क्या करें, इस पेज में मैं एक डिपार्टमेंट की डिटेल्स एक डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय की डिटेल्स दूँ, दूसरे पेज में मैं दूसरे डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय की डिटेल्स दूँ, तीसरे पेज में मैं तीसरे डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय की डिटेल्स दूँ। ऐसा कुछ अगर आप करना चाहते हो, जैसे आप क्या चाहते हो आपकी कोचिंग की बैचेस वगैरह कुछ भी चल रही हैं, इस पेज में आपने क्या किया है, मॉर्निंग के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी डिटेल्स रखी हैं। आपने लिया एक और पेज, आपने लिया एक और दूसरा पेज जिसमें आपने क्या किया है, आपने ये की ये डिटेल्स रखी हैं, लेकिन आपके नून की जो बैचेस हैं उनकी आपने डिटेल्स रखी हैं। तो यहाँ पे सपोज उनका आईडी है या रोल नंबर है one zero six, one zero seven, one zero eight, one zero nine and one one zero, ऐसे कुछ है, ठीक है। इनके आप यहाँ पे जो भी मार्क्स हैं वो स्टोर करना चाहते हो। फिर आप इवनिंग की जो बैचेस हैं उनके लिए आप कोई सेपरेट पेज बनाना चाहते हो, ठीक है। तो ऐसे केस को अगर आपको क्या करना है, इम्प्लीमेंट करना है, तो आपको क्या लेना पड़ेगा, अब Three-dimensional array लेना पड़ेगा। और ये जो 3d array है वो multidimensional array की कैटेगरी में आता है। और थ्रू आउट द वीडियो हम इस एग्जाम्पल को कंसिडर करके चलेंगे। सपोज हमारी क्या है, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है, हम क्या चाहते हैं स्टूडेंट्स के मार्क्स को, रोल नंबर और मार्क्स को, प्रीवियस मार्क्स से कुछ भी हम स्टोर करना चाहते हैं, आईडी और उनके मार्क्स को हम स्टोर करना चाहते हैं। लेकिन मैं क्या चाहती हूँ कि मैं मॉर्निंग बैच के स्टूडेंट्स की डिटेल को अलग पेज में स्टोर करके रखना चाहती हूँ, नून स्टूडेंट की डिटेल्स को अलग पेज में स्टोर करके रखना चाहती हूँ और इवनिंग स्टूडेंट की डिटेल्स की को अलग पेज में स्टोर करना चाहती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है देखो, तो अब यहाँ पर मुझे तीन पेजेस की ज़रूरत पड़ी है। यहाँ पे कितने पेजेस की ज़रूरत पड़ी है मुझे, टोटल थ्री पेजेस की ज़रूरत पड़ी है। अब हर एक पेज में कितनी है, तीन रो से और दो कॉलम से, तीन रो से और दो कॉलम से। अब देखो यहाँ पर तो मैंने हर एक पेज के अंदर तीन रोस ली हैं, लेकिन अगर मैं ये चीज़ आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि अगर मैं क्या चाहती हूँ कि किसी पर्टिकुलर पेज के अंदर जो है मैं कम रोस को लेना चाहूँ या ज़्यादा रोस को लेना चाहूँ, तो हम कैसे उस चीज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हैं, उस केस में हमारा आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि आज की वीडियो में हमें उस 3d array का ओनली क्या करना है, कंसेप्ट को क्लियर करना है, ठीक है। तो अब ये मेरा जीरो पेज है जिसके अंदर क्या है, तीन रो है, टोटल थ्री रो है, zero row first row and second row और दो कॉलम से, ये सपोज रोल नंबर के लिए, ये मार्क्स के लिए। ये मेरा फर्स्ट है पेज जिसके अंदर भी यही सारी डिटेल्स है और सेकंड के अंदर भी यही सारी डिटेल्स हैं, ठीक है। तो एक तरह से ये क्या बन गया हमारा 3d array बन गया। क्या बन गया हमारा 3d array बन गया, ओके। जिसके अंदर अब सबसे पहले ये जो है ये क्या है हमारा मेन अरे है, ये क्या है हमारा मेन अरे है, ओके। इस मेन अरे के अंदर क्या है हमारे टोटल तीन एलिमेंट्स हैं। क्या है, तीन एलिमेंट्स हैं, क्योंकि अरे के अंदर क्या होते हैं, एलिमेंट्स होते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे फिर से देखें तो उस एक एलिमेंट के अंदर भी क्या है, एक 2d array है, इस एलिमेंट के अंदर भी क्या है, एक 2d array है, इस एलिमेंट के अंदर भी क्या है, एक 2d array है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो टू डायमेंशनल सॉरी जो Three-dimensional array होता है वो क्या होता है, 2d arrays का कलेक्शन होता है। तो ये हमारा मेन अरे है जिसके अंदर क्या है, तीन 2d arrays हैं। तो ये क्या है, 2d arrays का कलेक्शन बना, ये क्या है मेरा मेन अरे है। क्या है ये मेरा main array, 2d arrays का क्या हो गया, कलेक्शन हो गया। सपोज इस अरे का जो नाम है वो क्या है, एम है। आप कुछ भी नाम दे सकते हो, मार्क्स नाम दे सकते हो, जो भी आपको नाम देना है वो आप दे सकते हो। तो सपोज ये क्या है, मेरा मेन अरे का नाम है एम, ओके।
उसके अंदर ये क्या है मेरा जीरोथ अरे, ये क्या है मेरा फ़र्स्ट अरे और ये क्या है मेरा सेकंड अरे है। क्या है ये जीरोथ अरे, फ़र्स्ट अरे और ये सेकंड अरे है, ठीक है। तो यहाँ तक अभी हमने कुछ भी टेक्निकल नहीं देखा, सिर्फ़ इंट्रोडक्शन हमने देखा है कि कहाँ 3d array की ज़रूरत पड़ती है। ये सिचुएशन आप देख सकते हो कि हमें क्या करना है, तीन अलग अलग पेजेस पे क्या करना है, डिटेल्स को स्टोर करना है, स्टूडेंट्स की डिटेल को स्टोर करना है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था एम्प्लॉय की डिटेल्स को स्टोर करना है, एक डिपार्टमेंट के एम्प्लॉयज़ को मैं इस अरे में रखना चाहती हूँ, इस पेज पे रखना चाहती हूँ, दूसरे डिपार्टमेंट सपोज कंप्यूटर डिपार्टमेंट के जो एम्प्लॉयज है उसको मैं इस वाले अरे में या इस वाले पेज में रखना चाहती हूँ। मैं पेज कंसेप्ट क्यों यूज़ कर रही हूँ, पेज वर्ड क्यों यूज़ कर रही हूँ, ताकि आप रियल वर्ड से उसको कनेक्ट करके इमेजिन करके देख सकते हो, ठीक है। इसी तरह से जो दूसरा कोई सा फिजिक्स डिपार्टमेंट है उसके एम्प्लॉयज़ की डिटेल्स को मैं यहाँ पर रखना चाहती हूँ, ठीक है। तो आपको अभी ये सिचुएशन क्लियर हो गई कि कहाँ पर ऐसे 3d arrays की ज़रूरत पड़ती है। मैं अलग अलग अरेज में क्या करना चाहती हूँ, अलग अलग टाइप के स्टूडेंट्स को स्टोर करके रखना चाहती हूँ, तो ऐसे केसेस में 3d array की जरूरत पड़ सकती है। तो अब ये है हमारा मेन अरे। उस मेन अरे के अंदर ये क्या है, हमारे टोटल तीन एलिमेंट्स हैं, ज़ीरो वन टू। अब यहाँ पे मैंने ज़ीरो वन टू क्यों दिया, क्योंकि अरे की इंडेक्सिंग किससे स्टार्ट होती है, जीरो से स्टार्ट होती है, ठीक है। इसके बाद में उस हर एक एलिमेंट के अंदर क्या है, 2D arrays हैं, ठीक है। तो अगर हमें एक 2D array को डिक्लेयर करना होता है तो अभी हम देखेंगे इसको हमें डिक्लेयर कैसे करना है, ठीक है। करने के बाद इनिशियलाइज कैसे करते हैं, इनको मेमोरी किस तरह से अलोकेट होती है, किस तरह से इनको मेमोरी मिलती है, ये है हमारा कंसेप्चुअल व्यू। मेमोरी कैसे मिलेगी वो भी हम पूरा अच्छी तरह से देखेंगे, लेकिन हम पहले आते हैं डिक्लेरेशन पे, ठीक है। तो अब अगर हमें 2D array को डिक्लेयर करना होता है तो हम किस तरह से डिक्लेयर करते हैं, यहाँ पे हम बताते हैं नंबर ऑफ रोज, यहाँ पे हम बताते हैं नंबर ऑफ कॉलम्स, और यहाँ पे हम देते हैं अरे का जो भी डेटा टाइप है वो अरे का नाम, ठीक है। तो 2D array के लिए हम इस तरह से दो ब्रेसेस के अंदर, दो स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर यहाँ पे साइजेस स्पेसिफाई करते हैं। तो अगर हम इनके अंदर के पर्टिकुलर 2D arrays की बात करें तो 2D array के जो डायमेंशन हैं तीन रोस है, मतलब मैक्सिमम तीन रोस है, उससे ज़्यादा बढ़ भी सकती हैं, लेकिन कितनी रोस है, तीन रोस हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा थ्री रोस। कॉलम्स कितने हैं इसके अंदर, तो कॉलम्स है टू, तो यहाँ पे हमने लिखा टू कॉलम्स, ठीक है। लेकिन ऐसे हमारे पास कितने अरेस हैं, तो ऐसे हमारे पास टोटल तीन अरेस हैं, थ्री अरेस हैं। तो यहाँ पे हमारा एक और डायमेंशन इसमें ऐड हो गया है, तो यहाँ पर इस टाइप के हमारे पास टोटल तीन अरेस हैं, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, थ्री। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, किसी 3D array को क्या कर सकते हैं, डिक्लेयर कर सकते हैं। मतलब एग्जैक्टली ऐसे नहीं करेंगे, तो अगर मुझे इस अरे को डिक्लेयर करना है तो मैं क्या लिखूंगी यहाँ पे, सबसे पहले इंट, क्योंकि इनका डेटा टाइप क्या है, इंट, नाम क्या है, एम है। अब इसके डायमेंशंस क्या है, टोटल थ्री पेजेस, और उस हर एक पेज के अंदर क्या है, मतलब टोटल थ्री अरेस है। उस हर एक अरे के अंदर हमारे अगेन क्या है, 2D array, जिसका डायमेंशन क्या है, थ्री बाय टू है, ठीक है, क्या है, थ्री बाय टू है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, उसको अरे को डिक्लेयर करते हैं, 3D array को डिक्लेयर करते हैं। अब डिक्लेयर करने पर मेमोरी कैसे मिलेगी वो हम देखो। देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नंबर ऑफ बाइट्स कैलकुलेट करते हैं। तो यहाँ पर देखो ये है हमारा अरे।
अब यहाँ पर हमने क्या बताया, थ्री इंटू थ्री, अब मैंने आपको टू डी अरे में साइज कैलकुलेट करना बता दिया था, तो यहाँ पर देखो three into three nine, nine into two eighteen, मतलब हमें टोटल एटीन लोकेशंस चाहिए और हर एक लोकेशन की साइज क्या है, हर एक लोकेशन की साइज क्या है, फोर बाइट्स। क्यों? क्योंकि क्या है, ये इंटीजर टाइप के हैं। तो एटीन इंटू फोर मतलब हमें टोटल सेवेंटी टू बाइट्स चाहिए, सेवेंटी टू कंटिन्यूस बाइट्स चाहिए मेमोरी में। ओके, अब देखो मेमोरी क्या होती है, अगर मुझे इस तरह का अरे चाहिए तो क्या मेमोरी भी हमारी थ्री डी हो जाएगी? नहीं, हमारी मेमोरी तो क्या होती है, सीक्वेंस ऑफ बाइट्स होती है। कुछ इस तरह से क्या होती है, हमारी मेमोरी होती है। तो मेमोरी में जहाँ पे भी 72 बाइट्स कंटिन्यूस हमें अवेलेबल होंगी सिस्टम में, वहाँ पर हमारे इस अरे को क्या हो जाएगी, मेमोरी अलोकेट हो जाएगी। ठीक है, तो मान लिया इस किसी पर्टिकुलर लोकेशन से के बाद में 72 बाइट्स अवेलेबल हैं। तो अब देखो मैं बाइट्स के कंसेप्ट में नहीं बता रही हूँ, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि हम किस कंसेप्ट में देख रहे हैं कि हमें टोटल कितने 18 लोकेशंस चाहिए, तो ये 18 टोटल हमें लोकेशंस अवेलेबल हो जाएंगी इस डेटा को स्टोर करने के लिए। ठीक है, 18 लोकेशंस अवेलेबल हो जाएंगी। ओके, अब हर एक लोकेशन की साइज क्या है, 4 बाइट है। हर एक लोकेशन की साइज क्या है, 4 बाइट है। ठीक है, इतना कंसेप्ट क्लियर हुआ आपका। इसके बाद में देखो ये इस तरह से मेमोरी मिल गई और ये क्या है, हमारा कंसेप्चुअल व्यू है, लॉजिकल व्यू है, ताकि आपको कंसेप्ट इजीली समझ में आ जाए, इसीलिए मैंने इस चीज को सेपरेटली बनाया है। ठीक है, एक्चुअली मेमोरी ऐसे मिलेगी लेकिन आपको समझ में इजीली आ जाए इसलिए मैंने ये वाला डायग्राम भी बना दिया है। ओके, अब जैसा कि मैंने आपको क्या बताया था कि मुझे अगर मान लिया हम इन दोनों अरेज को भूल जाते हैं बिल्कुल कि ये दोनों अरेज हैं ही नहीं और मुझे इस सेल को एक्सेस करना है, ये टू डी अरे है, तो इसको मैं क्या बोलूंगी, जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम बोलूंगी। ठीक है, इस सेल को एक्सेस करना है तो जीरोथ रो का फर्स्ट कॉलम। लेकिन क्योंकि हम 3d array की बात करते हैं तो हमारे पास ऐसे दो और अरे हैं, तो इस अरे को मैं क्या बोलूंगी, इस सेल को मैं क्या बोलूंगी, जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम। लेकिन ये वाला जो जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम है ये इस दूसरे पेज पर है, इस दूसरे अरे पर है। तो अगर मुझे इन दोनों को डिफ्रेंशिएट करना है तो मैं कैसे करूंगी कि ये जीरोथ अरे के जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम। ठीक है, देखो अगर मुझे ओनली इसकी बात कर रही हूँ तो मैं क्या बोलूंगी, जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम इसको मैं बोलूंगी। लेकिन क्योंकि ये कौन से अरे का पार्ट है, जीरोथ अरे का पार्ट है, तो मैं इसको क्या बोलूंगी, जीरोथ अरे के जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम में इसको बोलूंगी। ठीक है, इसी तरह से इस सेल की अगर मैं बात करूं तो इसको मैं क्या बोलूंगी, फर्स्ट अरे के जीरोथ रो का जीरोथ कॉलम बोलूंगी। तो ये कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि हम अरे की सेल्स को, 3d array की सेल्स को हम एक्सेस किस तरह से कर सकते हैं। मेमोरी कैसे मिलेगी, तो जैसा कि सबसे पहले इस अरे को मेमोरी मिलने वाली है, इस अरे में भी पहले इस पूरी रो को मेमोरी मिलेगी। तो पहले हम इस अरे की बात करें तो क्या ये जीरो जीरो जीरो, तो हम इसको क्या बोलेंगे, जीरो जीरो जीरो। स्पेस कम है इसलिए मैंने ब्रेसेस नहीं लगाए हैं, स्क्वायर ब्रैकेट्स मैंने यहाँ पर नहीं लगाए हैं। ठीक है, तो पहले इस सेल को मिलेगी, देन इस सेल को। इस सेल का नाम क्या है, जीरो जीरो वन, तो जीरो जीरो वन। देन इस सेल को मिलेगी जीरो वन जीरो, तो जीरो वन जीरो। इसी तरह से इस पूरे अरे को मिल जाने के बाद मेमोरी, फिर इस अरे को मिलेगी that is one zero zero तो वन ज़ीरो ज़ीरो को मिलेगी then one zero one तो इसी तरह से क्या मिलेगी, इन सभी Arrays को मेमोरी मिलेगी। जब ये पूरा अरे कंप्लीट then इस अरे को two zero zero then two zero one and so on तो इस तरह से मेमोरी मिलने वाली है। अब मेमोरी भी हमें मिल चुकी है। अब हमें क्या करना है, फाइनली इस अरे को इनिशियलाइज करना है। मैं कंपाइल टाइम इनिशियलाइजेशन ही बता रही हूँ और बहुत सारे कंसेप्ट हैं जो मैं नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करूंगी, ठीक है। तो अब हमें ये डेटा इस अरे के अंदर अगर फिल करना है तो हम कैसे फिल करेंगे। तो सबसे पहले हम आते हैं कि हमारा जो मेन अरे है उस मेन अरे के अंदर टोटल एलिमेंट्स कितने हैं, ठीक है। पहले हम एक्सटर्नली देखेंगे तो उसके अंदर टोटल एलिमेंट्स है, उसके अंदर जो Arrays हैं वो टोटल कितने Arrays हैं, तीन Arrays हैं, ठीक है। तो अब मैं इस चीज़ को नेक्स्ट लाइन में लिख रही हूँ। तो यहाँ पर हम इज इक्वल्स टू का साइन, अब देखो ये हमारे मेन अरे की स्टार्टिंग हुई, किसकी स्टार्टिंग हुई, हमारे मेन अरे की स्टार्टिंग हुई है, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, देखो ये मेन अरे स्टार्ट हुआ। अब उस मेन अरे के अंदर टोटल कितने Arrays हैं, वन टू थ्री। तो ये फर्स्ट अरे के मैंने लिए मैंने ये वाला ब्रैकेट यूज किया, मतलब यहाँ पे मेरा ये फर्स्ट अरे आ जाएगा, फर्स्ट 2D array आ जाएगा। इसके बाद में फिर सेकंड अरे के लिए फिर मैंने यहाँ पे ये ब्रैकेट लगा दिए, तो ये क्लोजिंग इसकी है, अभी इस मेन अरे की क्लोजिंग नहीं हुई है। फिर हमारा आता है थर्ड अरे, तो थर्ड अरे के लिए फिर से मैंने क्या किया, ये यहाँ पे ये ब्रैकेट्स लगा दिए, ठीक है। तो ये हमारा first array, first 2D array, second 2D array, third 2D array, ये हो गया। इसके बाद मेरी इस वाले की क्या होगी, एंडिंग होगी, मेन अरे की क्या होगी, एंडिंग होगी, ठीक है। और यहाँ पर क्योंकि उन Arrays को सेपरेट करने के लिए कॉमा का यूज किया जाएगा, ठीक है, जैसे अरे के एलिमेंट्स को सेपरेट करने के लिए कॉमा का यूज होता है, ओके। तो अब देखो इस हमारे जीरोथ अरे के अंदर, इस जीरोथ अरे के अंदर सबसे पहले हम ये जो चीज है, सबसे पहले ये जीरोथ रो, देन ये फर्स्ट रो, देन ये सेकंड रो। अब इस जीरोथ रो के अंदर टोटल कॉलम्स कितने हैं, दो हैं, तो यहाँ पे मैंने क्या दिए हैं, दो कॉलम्स की डिटेल्स दी हैं। इसी तरह से फर्स्ट रो के अंदर भी कितने हैं, दो कॉलम्स हैं, और सेकंड रो के अंदर भी कितने हैं, दो कॉलम्स हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर अगर हम देखें तो जीरोथ रो की, सॉरी जीरोथ अरे की जीरोथ रो के जीरोथ कॉलम में आ जाएगा वन जीरो वन, तो जीरो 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 पे आ जाएगा, जीरो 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 पे क्या आ जाएगा, वन जीरो वन आ जाएगा। इसके बाद जीरोथ अरे, देखो जीरोथ अरे की फर्स्ट, जीरोथ अरे की जीरोथ रो के फर्स्ट कॉलम पे आ जाएगा थर्टी, तो जीरो जीरो वन पे क्या आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आप इसके बाद में भूल जाओ कि ये कोई 3D array है। अगर आपको इस अरे को, इस पर्टिकुलर अरे को इनिशियलाइज करना है तो आप कैसे करते हो, सबसे पहले आप दोगे one zero one comma thirty दोगे, उसके बाद आप नेक्स्ट रो के लिए दोगे one zero two comma forty. तो यही चीज तो हमने यहाँ पे की है। तो फाइनली देखो जीरोथ रो के सेकंड जीरोथ अरे की सेकंड रो की जीरोथ कॉलम में आ जाएगा वन ज़ीरो थ्री। तो हम इसको पढ़ेंगे कैसे? ज़ीरो टू ज़ीरो पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे इसको हम? ज़ीरो टू ज़ीरो पढ़ेंगे। तो ज़ीरो टू ज़ीरो पे क्या आ जाएगा? वन ज़ीरो थ्री और ज़ीरो टू वन पे क्या आ जाएगा? थर्टी टू। तो इस तरह से हमारा ये जीरोथ अरे का इनिशियलाइजेशन कंप्लीट हो गया। मेमोरी में भी सेम इसी तरह से ज़ीरो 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 पे वन ज़ीरो वन कुछ भी नहीं है, सेम इसी को यहाँ पे मैंने इस तरह से सीक्वेंशियली लिखा है। कैसे लिखा है ये मैंने आपको बता दिया है। अब हम आएंगे हमारे फर्स्ट अरे पे। कौन से अरे पे आएंगे? अब हम फर्स्ट अरे पे आएंगे। तो अब फर्स्ट अरे पे अगर हम देखें तो फिर से हमें ये सारी डिटेल्स देनी है। तो टोटल रोज कितनी है? वन टू एंड थ्री, तीन रोस हैं तो ये तीन रोस। कॉलम्स कितने हैं? दो हैं तो ये दो कॉलम्स। अब उनमें डेटा हम कैसे देंगे? पहले two zero one then twenty, then three two zero two then twenty one, then two zero three and twenty three, ये हमने डेटा दे दिया। तो वन, ये जीरोथ रो, ये फर्स्ट रो और ये सेकेंड रो। तो इस सेल को हम क्या बोलेंगे? One zero zero, one zero one, फिर one one zero, one one one, क्योंकि जीरोथ रो और zeroth column first column, zeroth column first column, ठीक है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पर आए तो अब हमारा कौन सा अरे स्टार्ट होता है? ये वाला अरे स्टार्ट होता है। इसके लिए हम किस तरह से लिखेंगे? अगेन इसमें भी तीन रोस हैं तो ये तीन रोस के लिए हमने इस तरह से लिख दिया। अब उन तीन रोस के अंदर भी दो कॉलम्स हैं तो ये दो कॉलम्स के लिए लिख लिया। और बस अब हमें क्या करना है? Three zero one then twenty eight और फिर ये पूरा डेटा हमें एज it is यहाँ पर लिख देना है।